अगर आप एक छोटी उंगली से काम करें, तो ये पैसे कमा लेगी, इसमें इतनी काबिलियत है, मैं पैसे कमाता हूँ, पैसे कमाता हूँ, लोग गर्व से कहते हैं, आप क्यों नहीं देखते कि हर कीड़ा, हर पक्षी, हर जानवर, इस धर्ती का हर प्राणी, जीवन चला रह है, ये इंसानी प्रक्रती है, कि जो चीज आपको नहीं मिली है, वही आपको सबसे उची चीज लगती है, जो आपके पास नहीं होता, उस पल वही सबसे बड़ा लगता है, अगर आपने दो दिनों से खाना नहीं खाया, तो खाना भगवान हो जाएगा, आया ना, नहीं, हाँ, अगर आपको ये समझ नहीं आया, तो मूँ बन करके दो मिनिट तक अपनी नाख पकड़िए, अब आप भगवान चाहेंगे या हवा, हवा, अगर भगवान खुद पूछें, हावा चाहिए या भगवान, आप कहेंगे आप भाड़ में जाएए, मुझे सांस लेनी है, क्योंकि उस पल जो भी चीज आपके पास नहीं होती, वो खुद को इतना बड़ा कर लेती है, कि बाकी हर चीज को ढख लेती है, या दूसरे शब्दों में, जब आप मजबूरी की स्थिती में होते हैं, तब चीजों को वैसा नहीं देखते जैसी वो हैं, वो बहुत बड़ चड़ जाती हैं, अगर आपका ब्लैडर भरा है, एक मिनिट, मैं आत्म ग्यान की बात कर रहा हूँ, आपका ब्लैडर भरा हुआ है, क्या आपको रुची होगी? मुझे आत्म ग्यान नहीं चाहिए, फिलहाल बात्रूम जाना ही परम्मुक्ती जैसा है, हाँ या ना, तो चाहे जो मजबूरी हो, मजबूरी की स्थिती होने पर, आप किसी भी चीज़ को उसके असली रूप में नहीं देखते, जीवन उस पल आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगा, कि यही सच है, तो इस तरह इंसानी जीवन एक मजबूरी से दूसरी में जाता रहता है, या आपको चीज़ों को, उन पाएंगे, जैसे संभाला जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं, है ना, अगर आप चीज़ों को, उनके असली रूप में नहीं देखते, तो आप उन्हें वैसे नहीं संभाल पाएंगे, जैसे संभाला जाना चाहिए, इसी कारण, लोगों के जीवन, और समाज, कई तरह से बद्दे हो गए हैं, जब मैं बद्दा कहता हूँ, तो मेरा मतलब है सामान्या, मैं एक स्कूल में, 14-15 साल के बच्चों से बात कर रहा था, वो लगभग, 11-12 लड़के-लड़कियां थे, मैं उनसे पूछ रहा था, कि वो आगे क्या करेंगे, क्योंकि वो शायद दसवी क् में थे, वो सिर्फ नौकरी ढूंड कर पैसा कमाने की बात कर रहे थे, मुझे विश्वास ही नहीं हुआ, क्योंकि जीवन भर मैंने कभी पैसे कमाने की नहीं सोची, मेरे पिता अपना सिर पीटते थे, इस लड़के के दिल में डरी नहीं है, इसका क्या होगा, इसका क्या ह मैंने कहा, डर नहीं होना समस्या है, मुझे लगा डर ना समस्या है, मैंने कभी नहीं सोचा कि डर ना होना समस्या है, तो परमात्मा का हुक्म था कि मैं एक डॉक्टर बनूँ, क्योंकि मेरे पिता डॉक्टर थे, दस साल की उम्र में मैंने उनसे कहा नहीं, ये तो मैं बिल्कुल नहीं बनूँगा मैं डॉक्टर नहीं बनूँगा पर रोज कोई न कोई मुझसे कहता तुम्हें सिर्फ एक डॉक्टर ही बनना चाहिए आप भारती परिवारों को जानते हैं डॉक्टर बनना ही पड़ता है आज कल सॉफ्ट्वेर सीखना पड़ता है मैं मैं आठ दिन शिकागो में था दो दिन पहले ही मैं भारत आया तो आठ दिन पहले मैं शिकागो में था और वहाँ एक भारती व्यक्ती से मैंने पूछा आप क्या करते हैं और क्या सद्गुरू, यानि वो एक सॉफ्ट्वेर इंजिनियर है, कुछ समय पहले कोई कहता और क्या, तो वो एक डॉक्टर होता, अब कोई कहे और क्या, तो वो एक सॉफ्ट्वेर इंजिनियर है, वो डॉक्टर इसलिए नहीं बने, कि उन्हें शरीर विज्ञान में ही है बस पैसा कमाने के लिए क्या यह ज़रूरी नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि एक चीटी जिसका दिमाघ आपसे 10 pugna चोटा है वो भी जीवन चला लिती है आपका दिमाग अतना बड़ा है आपको क्या समस्या मैं यह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह बुरी तरह से सीमित करने वाला विचार जो वाँ पर थोपा जा रहा है कि आपको पैसे कमाने होंगे कि यही सबसे बड़ी चीज है इतना बड़ा दिमाग होते हुए पैसा कमाना क्या वाकई कोई समस्या है मैं जानता हूँ कि सभी को यही मानने के लिए तयार किया गया है पर ऐसा नहीं है मैं बता रहा हूँ ऐसा नहीं है मानब चेतना के लिए पैसे कमाना एक मामूली चीज है पर दुर्भाग इसे पूरी मानवता, अपनी पूरी उर्जा और बुद्धी बस पैसा कमाने में लगा रही है अगर दुनिया में ये नहीं बदलता, मैं ये नहीं कह रहा कि पैसे नहीं कमाने चाहिए मैं बस ये कह रहा हूँ कि इसे पूरी इंसानी चेतना पर हावी नहीं होना चाहिए अगर आप एक छोटी उंगली से काम करें तो ये पैसे कमा लेगी इसमें इतनी काबिलियत है पूरी इंसानी प्रतिभा मुर्जा कर मर गई है सिर्फ इसलिए कि सभी सोच रहे हैं पैसे कैसे कमाएं पैसे कैसे कमाएं जब वो पैसा कमाने लगते हैं तो वो बैठे बैठे मोटे हो जाते हैं आपको सोचना चाहिए मैं इस जीवन के साथ क्या कर सकता हूँ है ना आपको सोचना चाहिए इस जीवन के साथ सबसे बड़ी चीज मैं क्या कर सकता हूँ, क्योंकि एक दिन आप मर जाएंगे, क्या आप जानते हैं, क्या आपको पता है, आप मर जाएंगे, तो मरने से पहले, इस जीवन को परम संभवना तक पहुँचना चाहिए, है ना? मैं पैसे कमाता हूँ, पैसे कमाता हूँ, लोग गर्व से कहते हैं, आप क्यों नहीं देखते, कि हर कीड़ा, हर पक्षी, हर जानवर, इस धर्ती का हर प्राणी, जीवन चला रहा है, इतना गर्व, कि मैं अपना जीवन चलाता हूँ, इसमें इतना गर्व करने की क्या बात है सभी अपना जीवन चला रहे हैं, है न? सिर्फ इनसान ही इसे मुद्दा बना रहे हैं बहुत बड़ा मुद्दा जब मैं ये देखता हूँ कि इनसानी बुद्धी जीवन चलाते-चलाते कैसे कुर्बान हो गई है तो विश्वास नहीं होता मनुष्य कितना कुछ कर सकते थे वो अद्बुत चीजे कर सकते थे पर उसके बज़ाए वो पैसा कमा रहे हैं तो ये बहुत ज़रूरी है मैं सोच रहा हूँ कि हम एक लहर शुरू करें खास तोर से स्कूलों और कॉलेजों में कि पैसे कमाना एक छोटी सी चीज है ये जीवन का प्रमुखुदेश्य नहीं है एक छोटी उंगली से आप पैसे कमा सकते हैं इस बड़े दिमाग के साथ जब चीटियां जीवन चला सकती है तो इस दिमाग को पैसे कमाने के लिए संघर्ष करना चाहिए ये समस्या बन गई है क्योंकि आप किसी और जैसा बनना चाहते हैं है ना आप किसी दूसरे जैसा बनना चाहते हैं आप गुलाम बन जाते हैं और इस चक्कर में पढ़ने के बाद और कुछ नहीं हो पाता आप हमेशा के लिए इसी में फस जाते हैं अब जिस संभावना को हम योग कहते हैं, वो शरीर को मरोड़ने, फिट होने या स्वस्थ होने के बारे में नहीं है. अगर आप प्रकृती के साथ तालमेल में हैं, तो प्रकृती ये सब कुछ कर देगी. ये अपने सिस्टम की जामिती के माध्यम से ब्रहमांड की जामिती समझने के बारे में हैं. मैं इसे जामिती कह रहा हूँ, क्योंकि ब्रहमांड एक जामिती है, है न? पृत्वी सूरज के चारों और घूम रही है ये क्या है डीजल के शक्ती क्या एक डीजल इंजिन इसे धक्का दे रहा है अगर ऐसा होता तो इंजिन के आवाज से हम मर जाते जामिती इतनी अच्छी है कि धर्ती बस घूमते ही चली जा रही है है ना आपने लगातार चलने वाली मशीने देखिएं क्या छोटी मशीने अगर आप बस ऐसे करें तो वो सालों तक चलती रहेंगी तो ये बस यही है जामिती की सटीकता इसे लगातार चलाती रहती है पूरे ब्रह्मान्ड में जामिती सटीकता है तभी ये अपनी जगापर टिका है वरना नहीं टिकता अगर आप अपने शरीर को एक खास तरह से संभालना सीखें अगर आप अपके शरीर की जामिती बाकी सृष्टी की जामिती के साथ तालमेल में है तो अचानक एक तालमेल होगा जिसके द्वारा आप पूरा ब्रह्मांड इसमें उतार पाएंगे ये कोई छोटी चीज नहीं है अगर आप बस ऐसे जीएं तो आप हड़ी और मास का एक टुकड़ा है अगर अगर आप इससे सही कर लें तो अचानक ये कुछ और बन जाता है शायद अब लोगों को ये अनुभव नहीं होता क्योंकि आपके पास टाटा स्काय, डिशनेट वगेर है पर मान लीजिए असी का दशक है और आपके घर के टीवी में दूरदर्शन चल रहा है आप अपना पसंदीदा क्रिकेट मैच देख रहे हैं अचानक आपका टीवी बूब बूब करने लगा तब आप छट पर जाते और वहाँ एक अलुमिनियम एंटीना होता था ऐसा किया, कुछ नहीं आया वैसा करो, कुछ नहीं आया पर उसे सही जगा पर घुमाने पर आह, दुनिया आपके कमरे में उतर आती ये भी ऐसा ही है अगर आप इसे सही रखना सीख गए तो पूरा ब्रह्मान्ड आप में उतर आएगा तो खुद की इंजिनियरिंग का मतलब बहतर रूप से सांस लेना ज्यादा स्वस्थ होना नहीं है नहीं ये मनुष्य होने की पूरी क्षमता को जानने के बारे में है